अलव में आपको बताने वाली हूं आपके सरदियों में वेर्स उर्समीन खाना चाहिए क्या अम्रूज़स खाँ सकते हैं इस वीडियों में इसी टॉपिक पर बात करने वाल συν। अम्रूद में कई सारे एंटी आक्सिडेंट, विटमेंसी, पोटेशियम वया फाइबर होता है इसके अलाबा इसमें फोलेट, लाइकोपीन जैसे न्यूट्रियंट्स पाई जाते है अम्रूद में 80% वाटर होता है जो मारी स्किन को हाइडरेट रखने का काम करता है अब आएजे जानते हैं कि सर्दियों में अम्रूद खाने के क्या-क्या फायते है अम्रूद सर्दी खासी होने से बचाता है जैसे जैसे सर्दियां आती है, सर्दी खासी होना एक आम बात होती है अम्रूट और इसकी पत्तियों में भरपूर मात्रा में विटमिन C, आयरन होता है, जो सर्दी खासी को आराम देता है, यह इम्मुनिटी बढ़ाने का भी काम करता है, खासी में पका अम्रूट नहीं खाना चाहिए, कच्चा अम्रूट खाने से बलगम कम होता है, सर्दियों म हमारी इम्मूनिटी भी बूस्ट होती है अगर आप डेली अम्रूत खाते हैं तो इससे आपकी बॉड़ी की इम्मूनिटी होती है वह बूस्ट हो जाती है अगर किसी को बार-बार सर्दी जुखाम होता है तो उसे अम्रूत का सेवन जरूर करना चाहिए जिलनों को पेट से ले्टी हम तो अम्रूत में वीद्将ous इससे नहीं होती है के डाइजेशन को भी ठीक होती है तो पेट में तो इसको लेक नहीं आपे national पाइजाता है तो कैंसर को बूंस करता है एक वन-ट ऌका। जोंगर करके हेर्ट से लेटेट वीमारियों को भी रहात दिलाता है सकिन और हमारी आइज के लिए फाइदेमंद है अमरूर में विटुमिन एय विटुमिन ई परियाप्त मात्रा में पाय जाता है। इसलिए यह आइस हेयर और इसकिन के लिए भी वेनिफिशल होता है। यह मूह के छालों को भी ठीक करता है, मूह में छालों की अगर समस्य आए तो अमरूर जरूर खाना चाहिए, इसके पत्तों को आप पीस लें, उसका लेप लगाने से जो छाले होते हैं वो ठीक हो जाते हैं, इसमें इसके इतने स्वास्थ फाइदे हैं कि इसे गरीबों का कराता है, और आपके वेट लॉस में हेल्प करता है, अमरूर वा केले में बराबर पोटेशियम पाए जाता है, जो दिल की सेहत में एहम भूम्र का निभाता है, इसलिए आपको अमरूर जरूर खाना चाहिए, इसको खाने से हिमोगलोबिन भी बढ़ता है, आइरन वा जरूर करना चाहिए, आज के इस वीडियो में मैंने आपको बताया कि सर्दियो में आपको अमरूर खाना करना क्राइए या नहीं करना चाहिए, आप के लिए क्या फायदे 만द है, क्या आपके लिए नुकसान दायक है, इस वीडियो मैं इसी टॉपिक पर बात करी अगर अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज एक लाइक जरूर करिए मेरे चैनल को सब्सकाइब करिए और अपनी फ्रेंड फैमिली के साथ शेयर करिए बाइबाइब